हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि क्लास 10th की जो NCERT mathematics है चैप्टर 6 जिसका नाम Triangle है, आज हम इसी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो बच्चों ध्यान देना, ये जो Triangle के बारे में आप पढ़ने जा रहे हो ना, इसको हिंदी में त्रिभुज बोलते हैं और हम इसे हिंदी में ही पहले आपको पढ़ाएंगे, इसका इंट्रोडक्शन आपको करवाएंगे, ठीक है। ये त्रिभुज होता क्या है इसके बारे में आपको अध्ययन करना है पहले स्टार्टिंग से, ठीक है। उसके बाद त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं इनके बारे में, जो कि क्लास 6 में ही आप लोग पढ़ते आए हो, ठीक है, इसके बारे में आपको बताएंगे। इंट्रोडक्शन पार्ट है ये, तो इसलिए हम आपको पिछली क्लास का इंट्रोडक्शन दिखाएंगे, तो आप परेशान नहीं होना है कि हाँ भाई क्या इसको दिखा रहे हो। हिंदी मीडियम में ही आपको पढ़ाया जाएगा। क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा। उसके बाद फिर जब इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा तो हम आपके चैप्टर में चलेंगे, फिर आपके एक्सरसाइज 6.1 में चलेंगे। हिंदी में ही सब पढ़ाऊँगा मैं, ध्यान देना इस बात को, आप इंग्लिश में नहीं पढ़ाया जाएगा, परेशान नहीं होना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं क्लास को, एंड तक देखना।
उम्र हरा नहीं सकती और ठोकरें गिरा नहीं सकती। अगर जिद हो जीतने का तो परिस्थितियां भी हरा नहीं सकती। हेलो साथियों, मेरा नाम है राजकुमार, आप देखना शुरू कर दिए हैं PVR study. आज की इस क्लास में हम बात करेंगे Triangle एंड उसकी प्रॉपर्टी के बारे में। Triangle मतलब त्रिभुज, इसमें हम इसकी परिभाषा भी देखेंगे यानी डेफिनेशन, और उसके एग्जाम्पल, उसके फिगर, गुण, अवगुण, परगुण सब कुछ देखेंगे। तो निवेदन होगा क्लास में पूरे टाइम बने रहना, ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं होगी लेकिन 10-5 मिनट जो भी होगी पूरा समय बने रहना। अगर समझना है क्लास छोड़ के मत जाना, मैथ नहीं आती है बिल्कुल गारंटी के साथ आपको सिखाया जाएगा। बस थोड़ा सा एक डेमो देख लो 10 मिनट, पता चल जाएगा आपको, मैथ आने लगेगी पक्का। आज से एक नई उम्मीद आ जाएगी यार। देखो त्रिभुज होता क्या है, सबसे पहले नाम आप देख रहे हो त्रिभुज। देखो एक एक वर्ड पे ध्यान देना चूंकि आपको बेसिक सीखना है। त्रिभुज, यहाँ पर अगर हम आपसे बात करें, इधर साइड में लिख करके इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हैं, तो यहाँ पर आप ध्यान दो, तीर धन भुज, ऐसा कुछ बन रहा है ना। तीर मतलब आप थोड़ा सा दिमाग अगर घुमाइए तो आपको लग रहा होगा तीर मतलब तीन है ना, भुज मतलब भुजा, भुजा को इंग्लिश में बोलते हैं साइड। आर्म्स नहीं होगा, आर्म्स मतलब ये भुजा, ये भुजा नहीं, ये नहीं, वो भुजा मतलब साइड, ये ठीक। परिभाषा अगर बनाना है, डेफिनेशन कैसे बनाओगे, इसमें देखो है क्या। अच्छा ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूं कोई एक चीज लेकर के कि भैया ये कलम है, ये क्या है, ये कलम है, आप जानते हो। अगर कोई कहे इसकी परिभाषा बताओ तो कैसे बताओगे कि कलम की परिभाषा क्या होती है? जरा सोचो एक मिनट, थोड़ा सा बस दिमाग का प्रयोग करो। कलम में एक टोपी होती है जिसे कैप बोलते हैं, इसमें एक नोक होता है जिसे चलता है, इसमें स्याही भरी जाती है। इसकी परिभाषा अगर आपको बताना है तो कैसे बताओगे?
एक ऐसी डंडी या एक ऐसा वस्तु, कैसे बोलोगे? ऐसे कुछ बोलोगे ना, या फिर एक ऐसा पाइप या एक ऐसा धातु का कोई भी टुकड़ा जिसमें इंक भरी जा सके और उससे वाइट पेपर पर लिखा जा सके, उसी को कलम कहते हैं। कलम बहुत प्रकार की होती है, बचपन में हम लोगों ने पढ़ा था, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा। अगर आपकी एज कहीं 35 से 40 साल के लगभग है तो हम लोग, आप लोग क्या करते थे, स्याही भरते थे उसमें और जो सरपत होता सरकड़ उससे लिखते थे, क्योंकि तब पेन वगैरह था ही नहीं। वैसे हम लोग के समय में तो आ गया था फिलहाल, लेकिन जो पापा लोग पढ़े थे पहले के ज़माने में और लोग, उन लोगों के समय में था। इसके पहले हम बात करें तो आज से 15 साल पहले वो था, क्या बोलते हैं, लोग चाक लेके लिखते थे उस पर, तख्ती पे छोटी छोटी लकड़ी के टुकड़े आते थे, जब कॉपी पेपर इतना ज़्यादा नहीं था। तो आज से 15 साल पहले, बहुत ज़्यादा दिन की बात नहीं है, 15-20 साल पहले, है ना। तो हर चीज़ की अपनी क्या होती है, एक परिभाषा होती है, एक पहचान होती है, बात समझ रहे हैं ना। तो उसी तरह से त्रिभुज की भी एक अपनी पहचान है कि तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं, ये गलत है। अब कहोगे इसमें क्या गलत है, खुद ही बता रहे हो फिर कह रहे हो गलत है। हाँ, इसमें एक वर्ड अगर नहीं जोड़ोगे तो गलत है। तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। अगर हम तीन भुजा ऐसे घेर दिए, ये खुल गया इसका मुंह इधर को, तो ये त्रिभुज नहीं होगा, फिर ये कुछ और बन जाएगा। समझ गए ना। तो फिर आप इसकी परिभाषा कैसे लिखोगे, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। इतना हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम सब। इसके बाद हम बात करेंगे भैया ये Triangle तो हो गया, इसकी प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे। इसकी प्रॉपर्टी ज़्यादा कुछ नहीं है, गरीब है ये वैसे भी बचपन से ही, आप यही जान लो। त्रिभुज में क्या होता है, तीन कोण होते हैं, त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं, बस, और कुछ नहीं होता है। हाँ, लेकिन इसके जो और भी साथी संगति हैं वो मिल करके इसकी ढेर लंबी चौड़ी प्रॉपर्टी बनाते हैं, मतलब प्रकार में अगर आ जाए तो। दूसरा सवाल त्रिभुज से संबंधित बड़ा एक प्रश्न है कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। अक्सर आप कंफ्यूज होंगे, अगर गूगल पे सर्च करेंगे तो कहीं 3 प्रकार का मिलेगा, कहीं 6 प्रकार का मिलेगा। फिर आप सोचोगे हाय दैया ही भैया होगा क्या, कितने प्रकार का, 6 प्रकार का होगा या 3 प्रकार का होगा, क्या लिखें हम। देखो क्वेश्चन कई प्रकार का पूछता है, कौन पूछता है, एग्जाम पूछता है या कोई भी टीचर पूछता है। अगर ऐसे पूछा जाए कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो उसका आंसर आप बताओगे 3। अगर पूछा जाए कि कोणों के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो उसका सवाल है, आंसर है 3। लेकिन अगर आपसे ये भुजा और कोण ना बोला जाए, सिर्फ ऐसे पूछा जाए कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो 6 प्रकार के होते हैं। 3 प्रकार के भुजा के आधार पर होते हैं, जैसे समबाहु, समद्विबाहु और समकोण।
समकोण, इसमें आएगा क्या? विषमबाहु ना, समझ गए ना। समबाहु, विषमबाहु, समद्विबाहु, ये क्या हो गया? भुजा के आधार पर हो गया। कोण नहीं आएगा इसमें, कोण अलग तो सिस्टम अलग है, वो फैमिली अलग है। भुजा के आधार पर तीन प्रकार के त्रिभुज कौन कौन है? समबाहु, विषमबाहु और समद्विबाहु। देखो पहले सुन लो लेक्चर, उसके बाद लिख लेना। समबाहु क्या होता है? एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं आपस में, वो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। अभी इसकी इंग्लिश भी लिख देंगे, ठीक है। समबाहु त्रिभुज मतलब इक्वल्टरल Triangle होता है ना, जानते हो कि नहीं? समद्विबाहु मतलब आइसोसेलेस होता है ना। तो देखो सभी भुजाएं बराबर होंगी, मतलब अगर ये 3 सेंटीमीटर है तो ये भी 3 होगा, ये भी 3 होगा। इस प्रकार के त्रिभुज को समबाहु त्रिभुज कहते हैं। इसकी एक विशेषता होती है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 अंश का होता है। क्या होता है? प्रत्येक कोण 60 अंश का होता है और इसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। अगर ऐसी कहीं आपको प्रॉपर्टी मिलती है तो वो समबाहु त्रिभुज है। दूसरा बात करें अगर समद्विबाहु, तो समद्विबाहु में क्या होता है साथियों, इसमें कोई भी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, तीसरी भुजा जो होती है वो क्या होती है, उनसे अलग होती है। जैसे अगर हम बात करें ये 5 सेंटीमीटर है, ये 5 है, तो भैया ये 3 होगी, मतलब उन दोनों के जैसे नहीं होगी। ये हो गया समद्विबाहु त्रिभुज। मैं आपको हल्के हल्के में बता रहा हूँ, अभी आगे कुछ डीपली भी बताऊंगा, इसलिए ध्यान से पहले देख लो, ठीक है। अभी इनके बारे में गहन अध्ययन करेंगे, इसको हम इंग्लिश में भी आपको बताएंगे, थोड़ा सा रुके रहो। इसके बाद आता है एक विषमबाहु। विषमबाहु त्रिभुज का मतलब जिसमें कोई भी भुजाएं समान ना हो, वो सब अलग अलग हो, एक तीर गांव एक मीर गांव, मतलब तीनों भुजाएं तीन प्रकार की हों, कोई भी भुजा में समानता ना हो तो वो क्या कहलाएगा? विषमबाहु त्रिभुज कहलाएगा। जैसे मान लो अगर ये 5 सेंटीमीटर है तो ये 4 सेंटीमीटर है तो ये 6 सेंटीमीटर है, तीनों अलग अलग प्रकार की। त्रिभुज को किसी भी साइड में किसी भी दशा में बना सकते हो, जरूरी नहीं कि जैसे मैं बनाया था वैसे ही बनाओ। ये भी त्रिभुज है, ठीक है, और ये भी त्रिभुज है, किसी भी तरफ को बनाओ। तो ये हो गए आपके भुजा के आधार पर त्रिभुज के तीन प्रकार। इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो त्रिभुज कोणों के आधार पर भी तीन प्रकार के होते हैं। कोणों के आधार पर तीन प्रकार के त्रिभुज कौन कौन होते हैं, जल्दी से देखो फटाफट इधर देखो। जैसे अभी आपने देखा होगा समकोण हमने नाम लिया था ना, क्या नाम लिया था? समकोण। तो भैया कोणों के आधार पर समकोण त्रिभुज होता है और न्यून कोण होता है, अधिक कोण होता है। याद रखना विषम कोण त्रिभुज नहीं होता है। हाँ नहीं तो मैं समकोण बोल रहा हूं तो आप विषम कोण भी जान जाओ, नहीं, विषम बाहु वाला होता है बस। समकोण, न्यून कोण, अधिक कोण, तो ये तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। हाँ अभी आगे हम और भी बात करेंगे, इसको लिख देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो आप कहोगे यार इससे जुर्रे बता दे रहे हो बिना लिखे पढ़े।
हम उसके बारे में विस्तृत देखें, लेकिन उसके पहले आप इसे लिख लो जो भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, नहीं तो आप कहोगे लिखवाए नहीं। जल्दी लिख लो फटाफट। समबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में इक्वालेटरल Triangle बोलते हैं, वहीं विषमबाहु को स्केलन Triangle एंड समद्विबाहु को आइसोसेलेस Triangle. उम्मीद करते हैं आप लिख लिए होंगे, क्योंकि काफ़ी समय हो गया, वीडियो को रोक लें, हम आगे बढ़ेंगे। चलिए, इसके बाद है कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। देखिए मित्रों, कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार जो है वो वही तीन कोण हैं जो अभी तक आप पढ़े हो। हमने आपको पिछली कक्षाओं में पढ़ा दिया था कि न्यून कोण क्या होता है, अधिक कोण, समकोण क्या होता है। अगर नहीं पढ़े हो तो अगली क्लास में अभी फिर मिलेगा आगे, वहां पे देख लेना। देखो मैं एक बार हल्का में परिचय बता देता हूँ। न्यून कोण क्या होता है तो डियर स्टूडेंट्स, वो कोण जो 1 डिग्री से लेकर के और 89 डिग्री तक होता है, मतलब 1 से लेकर के 89 के बीच होता है, वो सभी न्यून कोण कहलाते हैं। मतलब 1 डिग्री का कोण भी न्यून कोण है, 2 का, 5 का, 10 का, 15, 18, 20, 25, 78, 82, 89 तक, 89 तक, ये न्यून कोण का यहाँ तक एरिया होता है। उसके बाद अगर हम बात करें अधिक कोण की, अधिक कोण का मतलब ऑब्ट्यूस एंगल, तो भैया यह अधिक कोण का कार्यक्रम जो शुरू होता है समकोण के बाद शुरू होता है। मतलब समकोण 90 का होता है, 91 से अधिक कोण शुरू होता है और ये खत्म कहाँ तक होता है, 179 तक। कुछ लोग 180 अंश को भी अधिक कोण मान लेते हैं, वो गलत है। 180 अंश के कोण को ऋजु कोण बोलते हैं, या फिर इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा समझ में आता है स्ट्रेट एंगल। स्ट्रेट मतलब सीधा। तो 180 के एक कोण कम, मतलब 179 तक के कोण को अधिक कोण बोलते हैं। तो जितनी भी गिनती इन दोनों गिनती के बीच में आती है, 91 और 179, इनके बीच में जो भी आता है वो अधिक कोण कहलाता है। आपसे एक विनम्र निवेदन है कि अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें और pvrstudy.com visit करें, या फिर हमारा ऐप डाउनलोड करें, PVR study नाम है, और फिर आगे पढ़ते रहें, जिससे आप कंप्लीट मैथ सीख पाएँ। गारंटी लेते हैं यार, लाखों छात्रों के आत्मविश्वास और उम्मीदों के दम पर कि आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता फिर भी आएगा। उसके लिए लेकिन आप रेगुलर और एक सिस्टम से हमारी सारी क्लास को देखिए, ठीक। चलिए अगला है समकोण। समकोण बचपन से ही पढ़ते आए हो। समकोण, समकोण मतलब 90 अंश, 90 अंश के कोण को समकोण कहते हैं। तो अभी तक तो हम बात कर रहे थे कोण की, लेकिन हमें यहाँ पर त्रिभुज भी उसमें जोड़ देना है। तो भैया बस वही बात है, न्यून कोण त्रिभुज की अगर बात करें तो न्यून कोण त्रिभुज वही होगा, एक ऐसा त्रिभुज जिसमें क्या होगा, बहुत बड़ी बात है इसमें न्यून कोण त्रिभुज में, न्यून कोण त्रिभुज में एक ऐसा त्रिभुज जिसमें प्रत्येक कोण न्यून कोण हो, वो न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। देखो एक ऐसा त्रिभुज जिसका सभी कोण न्यून कोण हो, न्यून कोण का मतलब इसके सभी कोण 90 से कम होने चाहिए, 1 डिग्री से अधिक और 90 से क्या हो कम होने चाहिए, वो क्या कहलाते हैं, न्यून कोण कहलाते हैं। इस बात को आप ध्यान से समझो, ठीक है। चलिए मैं कुछ फिगर भी बना देता हूं, इधर साइड में ध्यान देना दोस्तों। 90 अंश से कम होना चाहिए इसका सारा कोण, तभी वो न्यून कोण कहलाएगा। मतलब फिगर से समझो। दूसरा है अधिक कोण, इनका इंग्लिश भी लिख लो आप लोग, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो हिंदी राज्य से नहीं है उनको हिंदी में नहीं समझ में आता है। तो इसके सभी कोण क्या हो, न्यून कोण हो, कोई भी कोण 90 से अधिक ना हो। तो भैया इस तरह से अगर बनाओगे तो सारे कोण 90 से कम ही होंगे, कुछ भी होंगे, 60 होंगे, 45 होंगे, मतलब कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। तो 60 40 ये कितना हो गया, 100 105, 105, तो ये 75 बनेगा, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता है। ये मान लो 65, 125 हो गया, 125 मतलब 60 यानी 55 है ना। ये देखो हो गया टोटल कि नहीं, 125 5 30 अब 50 80 180 हो गया। यानी सभी कोण जो है 0 और 90 के बीच के होने चाहिए, यानी 1 से लेकर 89 तक होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं हो तो वो न्यून कोण होगा। ये न्यून कोण आपके सामने है, ठीक। दूसरा बात करते हैं अधिक कोण। अधिक कोण का मतलब इसका कोई भी एक कोण अधिक कोण होना चाहिए, इसमें कोई भी एक कोण अधिक कोण होना चाहिए तो अधिक कोण त्रिभुज कहलाएगा। जैसे अधिक कोण का मतलब कोई भी एक कोण जो है वो 90 डिग्री से बड़ा होना चाहिए, बाकी और कोण छोटे हो सकते हैं। यानी जैसे अगर मैं इधर बनाऊं ऐसे, ध्यान से देखो आप लोग, ये 90 से बड़ा हो एक कोण बस, तो भैया ये कोण जो है ये लगभग 120 अंश होगा, कितना होगा जो भी होगा, लेकिन 90 से ज़्यादा है ना, और 179 से कम है, यानी कि 91 से 179 के बीच का कोई भी एक कोण हो जाए तो वो क्या कहलाएगा, अधिक कोण कहलाएगा। बाकी ये कोण कितने का है इससे नहीं मतलब, इधर से नापोगे 45 का भी हो सकता है, इधर से करोगे कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसमें एक कोण हमें देखना है वो अधिक कोण हो जाए बस, सिर्फ एक कोण, बाकी और सब कितने कर रहे हैं उनसे कोई मतलब नहीं। समकोण से दुनिया परिचित है। समकोण बहुत ही अद्वितीय कोण है ये, जिस तरह से सूर्य और चंद्रमा एक हैं उस तरह से मैथ में समकोण भी एक ही है, अकेला है बेचारा। बाकी ये न्यून कोण और अधिक कोण तो ढेर सारे हैं, इनकी तो बड़ी लंबी टीम है, लेकिन समकोण अद्वितीय है। एक ऐसा कोण जिसका एक कोण 90 अंश होता है वो समकोण कहलाता है। इसकी विशेषता होती है, वो आप ध्यान से सुन लो और लिख लो। किसी भी समकोण में या फिर किसी भी समकोण त्रिभुज में एक से अधिक समकोण नहीं बन सकते हैं। जैसे एक जंगल में एक से अधिक राजा नहीं रह सकता है, भारत देश में एक से अधिक राष्ट्रपति नहीं हो सकते हैं, है ना। उसी तरह से त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में एक से अधिक कोण 90 अंश के नहीं हो सकते हैं, नहीं तो वो समकोण नहीं कहलाएगा। ये देखो इधर, इसमें का एक कोण 90 अंश का होगा बस, बाकी और कितने का है इनसे नहीं मतलब। हाँ थोड़ा बहुत मतलब है लागे लगाए, वो कैसे, क्योंकि तीनों का योगफल 180 अंश होता है, तो भैया ये 90 है, इसका ये मतलब नहीं कि बाकी कितने का चाहे जितने का लिख दो, इसको 128 का लिख दो, 140 का लिख दो, तब तो ये दुइये हो जाएंगे 180 के बराबर, तो फिर ये कहाँ चला जाएगा। मतलब बाकी जो बच रहा है टोटल 180 का होता है त्रिभुज का तीनों कोणों का योगफल, उसमें से 90 निकल जाएगा, यानी कि हमारे पास बच रहा 90। अब ये जो दोनों कोण हैं इनका योगफल 90 होना चाहिए, उससे ज़्यादा ना हो ना कम हो। यानी मान लो कि इनका हमने लिख लिया भैया चलो 35, तो ये 55 बस। ये वास्तविक कोण नहीं बता रहा हूँ, नहीं तो कह दो 55 ऐसे बनता है, 35 ऐसे बनता है, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ एक एग्जाम्पल, हाँ ऐसे हो सकता है, ठीक। तो इस तरह से आप सीख गए, समकोण भी सीख गए और अधिक कोण न्यून कोण सब सीख गए, है ना। यानी कि आपने त्रिभुज का प्रकार और त्रिभुज सीख लिया। ओके, अगर आप इस वीडियो को डेमो के रूप में यूट्यूब पे देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें। अगर आप PVR study app में क्लास लेकर के देख रहे हैं तो भैया नोट्स बनाएं, अच्छे से पढ़ें, ईमानदारी से पढ़ें, अपना भी आगे बढ़ें और हमारा भी नाम करें, ठीक है। अपने दोस्तों को जरूर सजेस्ट करें, अगर आपको क्लासें पसंद आ रही हैं, आपको समझ में आ रही हैं, तो जिनको भी मैथ नहीं आता, मैथ सीखना है, उन्हें जरूर सजेशन करें कि भैया आप PVR study download करो, PVR study subscribe करो और पढ़ो, निसंकोच पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, कभी भी पढ़ो, 24 घंटे में चाहे जब देखो, आपकी क्लास हरदम उपलब्ध है। ये नया टॉपिक है माध्यिका। माध्यिका मीन्स मीडियन। दोस्तों ये मीडिया यहाँ पे लिखा है, इसे आप सही कर लो भैया, मीडियन। ये होता क्या है, देखो माध्यिका जैसे कि नाम से स्पष्ट है, माध्य, माध्य मतलब आप सुने होंगे, इससे रिलेटेड संबंधित वर्ड मध्य, मध्य मतलब होता है बीच में। आपने सुना होगा अभी मोदी और ट्रंप के बारे में, मध्यस्थता के बारे में, है ना। भारत और चीन के बढ़ते विवाद में ट्रंप मध्यस्थता करेंगे, भारत और पाकिस्तान के जो मामला है उसमें ट्रंप मध्यस्थता करेंगे। इसका मतलब क्या होता है जानते हैं? फिलहाल वो बात हम नहीं करेंगे यहाँ पे, इसके बात करेंगे जो हमारे काम की है। मीडियन मतलब माध्यिका। माध्यिका क्या होती है वो भी विशेषकर त्रिभुज के बारे में बात करें। देखो अगर ये रेखा मैंने बनाया है, इसमें कहूँ कि इसकी माध्यिका खींचो, तो भैया ये अगर 4 सेंटीमीटर की है तो ये 2 सेंटीमीटर जहां पर होगी वही इसका क्या होगा, एक प्रकार से माध्यिका मान लो या मध्य बिंदु मान लो, ऐसा ही तो कुछ होगा ना। तो वैसे अगर हम बात करें त्रिभुज में, तो त्रिभुज में भी वही कहानी है, ठीक है। सबसे पहले आप इनसे परिचित हो जाइए। इनका नाम क्या है, लल्लू पंजू जो भी हैं, PQR। हाँ, ये भुजा QR है, ये PR है और ये PQ है। अब देखो ध्यान समझो, जहां पर दोनों भुजाएं आकर के इधर से इधर से मिल रही, इसे शीर्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शीर्ष बोलते हैं। यानी ये शीर्ष है, ये भी शीर्ष है, ये भी शीर्ष है, जिसे इंग्लिश में वर्टेक्स बोलते हैं, VERTEX, vertex, ठीक है। भुजा, भुजा मतलब ये जो लाइन है ये भुजा है, ये लाइन जो है भुजा है, ये भुजा है, ठीक है। भुजा को इंग्लिश में साइड बोलते हैं। तो त्रिभुज के शीर्ष से, त्रिभुज के शीर्ष से सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा त्रिभुज की माध्यिका कहलाती है। समझ गए ना? त्रिभुज के शीर्ष से सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु भैया इसका जो QR है इसका बीचों बीच पे मिलना चाहिए। हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि यहां से खींच के लाके यहाँ सटा दो, यहाँ से यहाँ सटा दो तो कह दो माध्यिका है, वो माध्यिका नहीं है, फिर कुछ और हो जाएगा वो। ये रेड कलर वाली माध्यिका है लेकिन ये माध्यिका नहीं है, ये ब्लैक कलर वाली माध्यिका नहीं है। समझ गए ना? त्रिभुज के किसी भी शीर्ष से उसके सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु को जो रेखा मिलाती है वो माध्यिका कहलाती है। अब दूसरा सबसे बड़ा सवाल आपकी जिंदगी में पूछा जाएगा कि एक त्रिभुज में कितनी माध्यिकाएं खींची जा सकती हैं? बोलो, एक त्रिभुज में कितनी माध्यिकाएं खींची जा सकती हैं? अरे कमेंट तो कर दो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो, और ऐप में देख रहे हो तो कमेंट करने का टेंशन मत लो, सिर्फ नोट करो बस, कमेंट में टाइम वेस्ट ना करो। लेकिन यूट्यूब वाले कमेंट करें, क्यों? क्योंकि यूट्यूब पे कमेंट करेंगे तो अगले लोग भी देखेंगे, ऐप में तो हर कोई देख नहीं पाएगा ना। चलो तो भैया एक त्रिभुज में पहले ये बताओ शीर्ष कितने होते हैं? तो एक त्रिभुज में 3 शीर्ष होते हैं। एक त्रिभुज में कोण कितने होते हैं? एक त्रिभुज में 3 कोण होते हैं। हाँ, त्रिभुज में 3 से अधिक कोण नहीं हो सकते हैं, अगर 4 कोण हो गए तो चतुर्भुज हो जाएगा, त्रिभुज नहीं कहलाएगा। 3 कोण होता है, 3 शीर्ष होता है, 3 भुजा होती है, तो भैया माध्यिका भी तो 3 होगी ना, समझ गए ना। तो इससे आप एक माध्यिका और खींच सकते हो, इसके मध्य बिंदु को मिलाएगी। एक माध्यिका आप यहां से खींच सकते हो, तीनों माध्यिकाएं एक ही जगह पर काटनी चाहिए, समझ गए ना। आगे समझ में? इसका कोई नाम लिख दो, जैसे मैं लिख दूं क्या, A1, A2 और ये है भैया A3। ये त्रिभुज की A1, A2, A3 माध्यिकाएं हैं। बात समझ गए ना। तो ये था माध्यिका। आप जल्दी से नोट कर लो फटाफट, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें और देखते रहें, पढ़ते रहें। चलिए वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिएगा। अगला नया टॉपिक है त्रिभुज का शीर्ष लंब, एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड क्या होता है? देखिए साथियों, इसकी डेफिनेशन आप ऐसे नहीं बता सकते हो, इसके लिए हमें एक चित्र बनाना होगा तब हम बता सकते हैं, नहीं तो ऐसे जमाने नहीं बता सकते, इसकी कोई ऐसी परिभाषा नहीं होती है। तो अगर हम ये फिगर बनाएं जिनके हम नाम दे देते हैं ए, बी और ये सी, ठीक है। इसमें हम ऊपर से एक लाइन खींचते हैं सीधी सीधी और ये आकर के यहाँ पटक देते हैं इसको, ये लाइन, ठीक। अब देखो ध्यान से देखना, यहाँ से आप चाहो तो बहुत सारी और भी लाइनें खींच सकते हो, ऐसे डॉट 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 में ऐसे कर सकते हो। हाँ, कोशिश करना।
ठीक, देखो अब त्रिभुज का शीर्ष लंब क्या होता है, इस चित्र के अनुसार आप परिभाषा दे सकते हैं। कैसे, जरा ध्यान से देखो। वो रेखाखंड जो शीर्ष ए से, वो रेखाखंड, रेखाखंड के बारे में पहले बताया हूं, जिसका क्या होता है, दोनों बिंदु, देख लो यार एक बार फिर से, रेखाखंड क्या होता है और रेखा क्या होता है। रेखाखंड का मतलब ये होता है कि ये दोनों तरफ बढ़ सकती है, ये दोनों तरफ बढ़ सकती है नहीं। रेखाखंड का मतलब एक टुकड़ा है, ये एक टुकड़ा है, ये किसी तरफ नहीं बढ़ेगी, निर्जीव है एक प्रकार से, ठीक है। लेकिन रेखा का मतलब क्या है, रेखा का मतलब ये है कि दोनों तरफ बढ़ सकती है, इधर को भी जा सकती है, इधर को भी जा सकती है, ये रेखा कहलाती है। जबकि एक में एक तरफ को एरो बना होता है उसे किरण बोलते हैं, तीर की तरह, ठीक। तो रेखाखंड का मतलब ये एक टुकड़ा है, एक भाग है ना, तो इधर को बढ़ेगी ना इधर को बढ़ेगी, किसी तरफ को नहीं बढ़ेगी, है ना। इसको बढ़ा करके हाँ रेखा बनाया जा सकता है, इसको अनंत तक बढ़ा लो तो रेखा बन जाएगी, रेखाखंड नहीं रह जाएगा फिर। तो अब देखो रेखाखंड के बारे में आप जान गए। वो रेखाखंड जो शीर्ष ए से सीधा ऊर्ध्वाधर नीचे रेखाखंड BC पर, वो रेखाखंड जो शीर्ष ए से सीधा ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर मतलब एकदम खड़ा, सम्मुख रेखाखंड BC पर क्या होता है, लंब होता है, यही तो है ना। वो क्या कहलाता है, त्रिभुज की ऊंचाई कहलाता है, या फिर इसे ही त्रिभुज का शीर्ष लंब कहते हैं। समझ गए? तो ये है शीर्ष लंब। हाँ, अगर हमें कहा जाए इस त्रिभुज की ऊंचाई बताओ तो क्या करोगे भैया? रेखा तो हम यहाँ और भी खींच सकते हैं, यहाँ भी खींच सकते हैं, यहाँ भी मिला सकते हैं, लेकिन ये सभी त्रिभुज की सही ऊंचाई नहीं बताएंगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप ऐसे जान लो, अगर आप एक कमरे में हो, आपसे पूछा जाए कमरे की ऊंचाई कितना है, तो कैसे बताओगे कमरे की ऊंचाई? दीवार नाप के बता सकते हो अगर कमरा समतल है तो। अब पता चले कहीं कमरा का फर्श उड़ल खबड़ा है, छत कहीं ऐसे वैसे है, तो कैसे बताओगे? तो आप बीचों बीच के उसके जहाँ पर उसका एक प्रकार से सही समतल जगह, वहाँ से आप नाप के बता सकते हैं। फिलहाल उसका यहाँ से कोई रिलेशन नहीं है। तो आप इसे समझ गए हैं तो जल्दी से लिख लें, और हाँ वीडियो को अगर लाइक नहीं किए तो जल्दी से कर दें, फट से, बहुत देर ना करें, तुरंत करें।